Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, आपको ये तो पता होगा कि ये जो पेपर है वो BA फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों का है। BA फ़र्स्ट सेमेस्टर जो है, फर्स्ट सेम वाले जो भी छात्र हैं उनका Political Science का पेपर है बेटा। Political Science जिसे राजनीतिक विज्ञान बोलते हैं। Political Science में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट question पूछा जाता है कि दंड क्या होते हैं। दंड, जो दंड है, ये question बनता है, बहुत ज्यादा बनता है। जो most important, very very important है, वही question मैं आपको वीडियो बना के करा रहा हूं। और मैंने इंपॉर्टेंट question डाल रखे हैं 2022 में आने वाले, 2023 में भी आने वाले डालूंगा। हर साल मैं आपको डालता हूं इंपॉर्टेंट question. उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, बिल्कुल नीचे जाइए और वहां लिखा हुआ कि BSc BA first year, second year, third year 2022 में आने वाले question, उस लिंक पर टच करना, प्ले लिस्ट मिल जाएगी और वहां वो पूरा देख सकते हो। ऊपर फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों का होगा, आपका होगा, उसके बाद में सेकंड ईयर वालों का होगा, उसके बाद नीचे थर्ड ईयर वालों का होगा। तो आप इस तरीके से भी अच्छे तरीके से देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। और हाँ, यदि आप हमारा B.Com By Paper Hacker को sorry BA By Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लेते हैं, एक हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है BA By Paper Hacker, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर भी आपको वीडियो मिल जाएगी, कोई इशू नहीं है। वहां आपको प्लेलिस्ट बनाकर दे रखी है अलग अलग, दोनों टाइप हमने आपको, मतलब जो भी आपको अच्छा लगता है उस तरीके से हमने सब कुछ किया है। तो देखो यहाँ देखो, ये question बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि दंड क्या होते हैं और इनके दंड के प्रकार कितने होते हैं, कितने टाइप के मतलब दंड होते हैं। साथ ही साथ दंड के उद्देश्य क्या होता है, मतलब दंड देने का उद्देश्य क्या है, ये भी हमसे पूछ पूछ लेता है। तो अब मैं इस question का बिल्कुल सिंपल तरीके से हम पढ़ने वाले हैं कि जब भी ऐसा पेपर में question आता है तो आप किस तरीके से इस question को करेंगे, करने का तरीका क्या होगा वो देखो। यहां दे रखा है, आंसर लिखेंगे और आंसर से स्टार्ट लेना, यहां से करेंगे स्टार्ट। देखो कह रहा है कि दंड राज्य के प्रमुख तत्वों में से एक है। मतलब क्या है, जो राज्य है उनके तत्वों में से एक माना जाता है दंड, ठीक है। और यहां बोला गया है दंड का मुख्य उद्देश्य मानव जीवन में अनुशासन को बनाए रखना है। मतलब क्या है, मानव के जीवन में अनुशासन को बनाए रखना है। मतलब कि आपको यदि आप गलती करते हो तो आपको दंड मिलना चाहिए ताकि आप दोबारा से उस गलती को ना दोहराएं, इसलिए आप अनुशासन बनाए रखें, इसलिए आपको दंड मिलना एक मुख्य उद्देश्य होता है। यहां बोला गया है दूसरे, यहां पॉइंट देखो, मैं आपको सब समझा रहा हूं, आप जब भी ऐसा बना के लिखे आएंगे तो बिल्कुल आराम से लिखाओगे, कोई इशू नहीं आएगा। यहां कह रहा है दंड पर विचार व्यक्त करते हुए मनु ने कहा, मनु कौन था, एक राजनीतिक कह सकते हैं, एक व्यक्ति था मनु नाम से, उसने कहा कि राजा ही वह स-, देखो कह रहा है राजा ही वह शक्ति है जो संपूर्ण मनुष्य जाति की रक्षा कर सकता है। मतलब एक राजा ही एक ऐसी शक्ति है, मतलब जैसे प्रधानमंत्री है, उसको क्या है, एक ऐसी शक्ति है प्रधानमंत्री के पास में, राष्ट्रपति के पास में, कि भाई वो अपने देश की रक्षा कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसने कह दिया ना अपनी सेनाओं से, भैया उसको उड़ा दो, उस देश को उड़ा दो, तो मतलब क्या हुआ, हमारी सारी सेना उसको देश में उड़ाने में उसकी एक, एक व्यक्ति की बात मानेगी। क्यों? क्योंकि वो सेना है, ठीक है, वो उसका राजा है, तो राजा की बात मानता है। वही बोला जा रहा है कि राजा वह शक्ति है जो संपूर्ण मनुष्य जाति की रक्षा कर सकता है और उसके संरक्षण के लिए राजा एक साधन के रूप में दंड का प्रयोग करता है, ठीक है। और कह रहा है यदि आप कोई गलती करोगे तो दंड का प्रयोग करता है। और साथ ही साथ बोला गया है राजा दंड के माध्यम से धर्म को समाज में बनाए रखने एवं उनका संरक्षण करे। मतलब क्या है, जो क्या होता है दंड के नाते क्या होता है, धर्म में समाज को बनाए रखता है, ठीक है, धर्म को समाज में बनाए रखता है कि आप इस धर्म के हो तो आप उसको, मतलब दंड यदि आप गलत कर रहे हो तो आपको दंड मिलना चाहिए, आप दंड जब आपको मिलेगा तो आप उस गलती को नहीं करोगे, तो ये तो होता है, तो इसलिए वो होता है। नेक्स्ट question यहाँ देखो, ध्यान से पढ़ लेंगे, कोई इशू नहीं, आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद में बोल रहा है दंड वह व्यवस्था है जो सचेत व अचेत दोनों ही अवस्थाओं में व्यक्ति के कार्यों पर नियंत्रण करती है। मतलब कि दंड वो अवस्था है या फिर वो स्टेज कह सकते हैं या वो पोजीशन कह सकते हैं जो सचेत और असचेत दोनों अवस्थाओं में व्यक्ति के कार्यों पर नियंत्रण करती है। देखो बोला क्या है, ऐसा माना जाता है कि दंड का प्रयोग आवश्यकताओं से अधिक नहीं करना चाहिए। मतलब दंड का प्रयोग है वो आवश्यकता से अधिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से दंड का भय लोगों के मन में कम हो जाता है। मतलब आप आवश्यकता से ज्यादा किसी को दंड देते हो तो उसके अंदर क्या हो जाएगा, डर खत्म हो जाएगा। जैसे कैसे आपने कहा ना, उसको उसे गोली मार दी आपने किसी ने और पुलिस गई आपको पकड़ने, आप पकड़ गए, जेल में, जेल में गए, जेल में से फिर छूटे आए, ठीक है। अब क्या किया, फिर तुमने एक गोली मार दी, फिर जेल में गए, फिर छूटे आए, तो आपको क्या होगा, अरे क्या होने वाला, दो दिन जाता हूँ जेल में फिर छूट आता हूँ, ये दो महीने जाता हूँ फिर छूटे आता हूँ। तो ये क्या है, ज्यादा भी आप उसको दंड नहीं दे सकते, मतलब उसको सीमित रखोगे दंड, कि दंड दिया जाए लेकिन सीमित दिया जाए कि ताकि वो सुधर जाए। और आपने दंड दिया और ऐसा दे दिया कि मतलब ये चीज है, तो वो चीज आपको वह कह रहा है भय लोगों के मन को कम कर सकता है, यह बोला गया है दंड की प्रक्रिया यहाँ। और साथ ही साथ बोला है प्राचीन, यहाँ बोला गया है प्राचीन जो विचारकों के अनुसार, जो प्राचीन पहले के जो विचार हैं, उन्होंने कहा कि दंड का प्रयोग तब करना चाहिए जब समाज में किसी असामाजिक तत्व की अनुपस्थिति हो। क्या होती है, देखो दंड का प्रयोग तब करना चाहिए जब समाज में किसी असामाजिक तत्व की अनुपस्थिति होती है, तो आप दंड का प्रयोग कर सकते हैं। यही वही बात की जाए। नेक्स्ट को एक पॉइंट बोल रखा है कि प्रजा के लिए, देखो कह रहा है प्रजा के लिए राजा द्वारा दंड देने की व्यवस्था करने के साथ ही साथ प्रजा की भी ये अधिकार दिया जाए गया है, मतलब दिया गया है। मतलब देखो राजा को यदि दंड देने का अधिकार है तो प्रजा को भी ये अधिकार दिया गया है कि राजा कोई अनैतिक कार्य करता है तो तो प्रजा उसके खिलाफ विरोध कर सकती है। मतलब, मतलब कोई राजा है, यदि वो गलत काम करता है तो प्रजा उसका विरोध कर सकती है, ये उसको अधिकार दिया गया है, ठीक है, प्रजा को। मतलब हम जनता को, यदि हमारा राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को गलत काम कर रहा है तो हम लोग विरोध करते हैं कि साहब हमारी भर्ती लाओ, ये करो वो करो, तो विरोध कर सकते हैं, ये हमारा अधिकार है। साथ ही साथ कह रहा है वह राजा को उसका पद त्यागने के लिए भी मजबूर कर सकते हैं। और राजा को उसका पद मतलब प्रधानमंत्री कह सकते हैं हटा दो, मतलब ये कर दो, या राष्ट्रपति को हटा दो, इसने गलती की है, ठीक है, महाभियोग लगा दो राष्ट्रपति आर्टिकल इकसठ के तहत। तो ये चीज है वो भी आप हटा सकते हैं, मतलब प्रजा अपने आंदोलन पर टिक जाती है। तो यहाँ देखो सारी पोजीशन दी गई है, वही जो हम अपने दोहराते हैं राजनीतिक, जो राजनीति हम करते हैं वही चीज हो रही है। और यहाँ बोला गया है कि दंड, देखो क्या है दंड नीति की ये प्राचीन भारतीय अवधारणा सामाजिक और राजनीतिक एवं आर्थिक साधनों की कह सकते हैं समग्रता से संबंधित है। <clears throat> अब देखो यहाँ बात करने वाले, अब हम हमने पढ़े कि दंड क्या होता है, ये पढ़ लिया, दंड किसको दिया जा सकता है वो भी पढ़ लिया। अब हम बात करेंगे कि दंड के उद्देश्य क्या होते हैं। दंड के उद्देश्य हेडिंग डालेंगे यहाँ से बेटा, दंड के उद्देश्य, ठीक है। अब दंड के उद्देश्य हेडिंग डालने के बाद लिखेंगे कि प्राचीन काल में दंड के प्रमुख दो उद्देश्य थे। मतलब कितने उद्देश्य थे दंड के? दो उद्देश्य थे। कौन कौन से थे? पहला अक्षमता। अक्षमता का मतलब क्या था है? देखो अक्षमता का मतलब पहला है अक्षमता, ठीक है। अक्षमता का मतलब इसका प्रयोग ये सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था कि अपराधी सिर्फ या अपराधी फिर से उसी अपराध को नहीं दोहराएगा। मतलब यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था कि अपराधी आपने अपराध एक बार किया है तो दोबारा से वो नहीं दोहराएगा। एक तो ये उद्देश्य था, ताकि इसलिए दंड दिया जाता था उस बंदे को कि भाई एक बार दे दो उसको दंड, ताकि वो दोबारा से ये गलती ना दोहराए। अब वही बात की जाए, दूसरा दंड था उद्देश्य था। वो दूसरे दंड का उद्देश्य क्या था? दूसरे दंड का उद्देश्य था निंदा, मतलब किसी चीज की निंदा करना। अब निंदा का मतलब क्या था? देखो यहां बोला गया इसके अंतर्गत अपराधी को बहुत निंदा की जाती थी, ठीक है, बहुत निंदा की जाती थी, और जिससे वह शर्मिंदा शर्मिंदा हो जाए, इतनी निंदा की जाती थी कि उससे वह शर्मिंदा हो जाए और भविष्य और भविष्य में कोई अपराध ना करे। उसे इतनी निंदा कर देते, मतलब इतना बेइज्जत कर देते थे कि भाई वो दोबारा से वो क्या करे, वो अपराध ना करे। और इसके अतिरिक्त जो कह सकते हैं प्रवास एवं सुधार बोला गया है, सुधार भी दंड के उद्देश्य थे, मतलब उसको सुधारने के भी दंड के उद्देश्य थे। पर इनका प्रयोग सजा और सुधा सुधार सॉरी सजा और सुधार के साधनों के रूप में किया जाता था। और इसमें दंड का लक्ष्य सुधारात्मक होता है, मतलब दंड का जो लक्ष्य होता है वो सुधारने के लिए होता है। और इसमें कह रहा है इसमें सुधार के रास्ते से अपराध ना करने की शिक्षा देने का भी प्रावधान था, मतलब अपराध ना करने की शिक्षा भी देने का प्रावधान था। अब बात कर लेने वाले हैं दंड के प्रकार कितने होते हैं। तो दंड के प्रकार की बात करें तो दंड के सात प्रकार होते हैं, याद रखना। <clears throat> ये question 100% एग्जाम में आता है कि दंड के कितने प्रकार होते हैं, तो दंड के सात प्रकार होते हैं। दंड के सातों प्रकार को देख लो। एक होता है अर्थदंड होता है, दूसरा होता है क्या होता है दिग्दंड, ठीक है, दिग्दंड बोलते हैं। एक होता है अर्थदंड होता है, वाकदंड होता है, मैं पढ़ के बताऊंगा वो सारा। तो देखो दिग्दंड किसे कहते हैं पहले वो पढ़ लो। इसमें अपराधियों से उसका अपराध स्वीकार कराया जाता है। जो दिग्दंड होता है उसमें क्या होता है, अपराधी से उसका अपराध स्वीकार किया जाता है कि भाई तुमने ये अपराध किया है, और वह उसे कह सकते हैं, कहते हैं डांट फटकार व समझाकर छोड़ दिया जाता है। देखो आपको डांटा फटकारा और छोड़ दिया, जैसे हम बचपन से करते हैं कि तूने गलती की, पीटा, ये करा, मतलब मत छोड़ दिया उसे, चल ठीक है कोई बात नहीं, आगे से मत करना, कहते हैं हम लोग। तो ये होता है दिग्दंड। अर्थदंड क्या होता है? इस प्रकार के दंड में अपराधी को उसके अपराध की सजा व आर्थिक दंड दिया जाता है। अर्थदंड में क्या होता है बेटा, <clears throat> अपराधी को उसकी अपराध की सजा भी दी जाती है और आर्थिक दंड दिया जाता है। और मनु के, मनु मतलब एक व्यक्ति थे, उसके अनुसार क्या था, इस प्रकार के दंड को अधिक प्रयोग में प्रयोग की सलाह दी गई है। मतलब मनु ने कहा है कि इस दंड का प्रयोग आप अधिक कीजिए, ठीक है, अर्थदंड का प्रयोग आप ज्यादा कीजिए, ये बोला गया। नेक्स्ट question यहां बोला गया बाकदंड। जो बाकदंड होता है वो देख लीजिए। बाकदंड का अर्थ क्या होता है? चेत कह सकते हैं, जो चेतावनी देना होता है कि चेतावनी देना, ये बाकदंड कहलाता है। बाक मतलब बोलना, बातों से कहना, चेतावनी देना। यदि अपराधी का यहाँ अब देखो बाकदंड की परिभाषा की बात की जाए तो यहाँ बोला यदि अपराधी अपराध जा, ज्यादा संगीन ना हो व अपराधी वाकिस ना हो, मतलब वास कह सकते हैं वाइस्क ना हो, तो उसे चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है। मतलब क्या है, यदि वार्षिक ना हो, मतलब कह सकते हैं वो यदि बच्चा पूरा क्या नहीं है, वो पूरा नाबालिग नहीं है, ठीक है, नाबालिग है बालिग नहीं है, तो उसमें उसको चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है। एक होता है वगदंड। जो वगदंड होता है, वगदंड को ध्यान से देखो, वगदंड नहीं होता है, ये दंड गंभीर अपराधी की श्रेणी में दिया जाता है, मतलब जो गंभीर अपराधी होता है उसके लिए वगदंड दिया जाता है और इसके अंतर्गत अपराधी को शारीरिक पीड़ा दी जाती है। मतलब क्या है, शरीर में चोट दी जाती है, मतलब पीटा जाता है उसको, शारीरिक ठीक है, पीड़ा दी जाती है, शारीरिक चोट दी जाती है, मारा जाता है उसको, इसमें बकदंड बोला जाता है, ठीक है, जिसमें आप गंभीर अपराध कर दोगे, किसी के साथ रेप कर दोगे, ये कर दोगे, फरार कर दोगे, बहुत सारे, तो वहां। उसके बाद में होता है जाति, एक होता है जाति वही बहिष्कार का दंड। एक जाति बहिष्कार का दंड कौन सा होता है उसको देखेंगे। इसके अंतर्गत अपराधी को, अपराधी को उसकी जाति, समुदाय या फिर समाज से बाहर कर दिया जाता है। एक ऐसा दंड होता है जिसमें क्या होता है, व्यक्ति को उसके समाज, उसके धर्म को पूजने से या फिर उसकी जाति से अलग कर दिया जाता है कि तू मेरी जाति का नहीं है, ये है बुआ, तू ऐसा करेगा तो तू नाक कटा दी, बहुत सारी बातें होती हैं, तो वो चीज़ हटा दी जाती है। उसके बाद हो गया एक संपत्ति, एक, एक होता है संपत्ति हरण दंड। संपत्ति हरण दंड क्या होता है? संपत्ति हरण दंड, इसके अंतर्गत क्या होता है, इसके अंतर्गत अपराधी की पूरी संपत्ति को जब्त किया, कर लिया जाता है, मतलब कि पूरी संपत्ति को जब्त कर लिया जाता है और उसे, और उसे संपत्ति से, मतलब उसी संपत्ति से, मतलब क्या है, एक अपराधी है उसकी पूरी संपत्ति को जब्त कर लिया जाता है और उसी संपत्ति से निस, आ, कह सकते हैं निष्कासित कर लिया जाता है, मतलब उसकी संपत्ति से निष्कासित कर लिया जाता है, मतलब उसको वो उसकी संपत्ति छीन ली जाती है, ये बोला गया है। उसकी जब्त, जब्त कर ली और उसकी संपत्ति को छीन लिया जाता है। मतलब जब ऐसी संपत्ति हरण क्या होता है, जब ऐसे भी योगी ने कराया था, आपको पता होगा कैसे, जब एक अभी, जो क्या इसका टेट का पेपर लीक हुआ था, किसका हुआ था अभी, तो उस पेपर के लीक होने के बाद उसने जो भी थे उसके पीछे उसके घर पे बुलडोजर चढ़वा दिया, पूरा घर खसवा दिया और साथ ही साथ उसकी संपत्ति को जब्त कर लिया। तो ये था, मतलब ये चीज यहाँ संपत्ति दंड दिया जाता है। साथ ही साथ एक जो सातवां दंड है वो है कह सकते हैं निवासन दंड, ठीक है। अब निवासन दंड क्या होता है, निवासन दंड को पढ़ लो ध्यान से। निवासन दंड बोला है, इस देखो कह रहा है इस प्रकार के ए, देखो इस दंड के अंतर्गत जो अपराधी होता है, अपराधी को राज्य से निकाल दिया जाता है, मतलब एक होता है निवासन दंड कहते हैं, ठीक है। निवास मतलब जहां से वो निवास कर रहा है उससे भी, मतलब अपने स्टेट से, पूरे राज्य से ही निकाल दिया जाता है, अर्थात उसे देश से निकाल, देश कह सकते हैं, उसे देश निकाला दे दिया जाता है, मतलब देश निकाला दे दिया जाता है, मतलब देश से, मतलब देश से तो नहीं निकाल सकते उसको, लेकिन राज्य से निकाल सकते हैं, ये बोला गया, और देश से निकाला दिया जाता है, इस प्रकार से बोल सकते हैं उसको। और इसके अंतर्गत निम्न प्रकार के आते हैं, जैसे अन्य प्रकार भी हैं, जैसे कि कारावास से कारावास की सजा दे दी, मतलब उसको ज्यादा दंड कर दिया उसने तो कारावास की सजा दे दी तो वो पूरे देश से निकल गया, मतलब अपने देश में, मतलब अपने बाहर आएगा ही नहीं, कारावास की हमेशा के लिए सजा दे दी, ठीक है। और रख सकते हैं उत्परिवर्तन की सजा दे दी, ठीक है, और व्राइडिंग की सजा दे दी, तो ये सजाएं होती है। तो ये था हमारे कुछ सात दंड जिसके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, और हाँ ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video, क्योंकि मैं आपको पूरा कोर्स करा रहा हूँ जो BA (1st) semester का पूरा है, जो आपके एग्जाम में आएगा। बस वीडियो को देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, समझ जाएंगे और उसको आप बना बना के कराएंगे। Thank you for watching this video. इसका आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का दे रखा है, ऐप का दे रखा है, आप वहां जाकर कर लीजिए। Thank you.